इसके पास भी है क्योंकि इसके पास भी है क्योंकि इसके पास भी है इसके इसके पास भी है और विफ विफ भी है तो यह कोश्चन है तो बहुत सारे लोग साइट पे थमरूल बताते हैं आप इतने का डेप ले लो और इतने का डेप लेलो यह थमरूल है सिर्फ thumb rule को कोई इंडियन standard को कोई code नहीं है ना कोई parameters है आप जब किसी चीज को design करते हैं तो आपको code के हिसाब से चलना पड़ता है तो code के हिसाब से चलने के लिए आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर हम लोगों ने proper एक dimension लेके बनाया है कि हम लोग कौन से code से reference उठा रहे है 3920 यह ductile detailing के लिए code यूज होता बहुत ही अच्छी code है और बहुत ही कम pages की है means approximately 30 page की code है 2016 का वर्दन है इसमें दो clause है 6.1.1 and 6.1.2 पहला यह clause देखी नीचे वाला beam shall not have width less than 200 mm means की beam जो भी beam है उसकी 200 mm से कम की width नहीं हो सकती है 200 mm से ज्यादा की हो सकती है 2500 हो सकती है 300 हो सकती है कितनी भी हो सकती है लेकिन 200 mm से कम नहीं हो सकती 199 नहीं हो सकती अब इसी के according हम लोग depth भी decide करते हैं देखे यहाँ पर दूसरा clause है हमारा beam shall preferably have width to depth ratio of more than 0.3 इसका मतलब यह है कि जो width और depth का जो ratio है हमेशा किस से बड़ा रहेगा 0.3 से अगर यह ratio 0.3 से बड़ा ना हो छोटा हो जाए या 0.29 हो जाए या 0.28 कितना भी हो जाए तो यह हमारी beam कहलाएगी ही नहीं यह कुछ और बन जाएगी इसे wall मान ले या कुछ भी मान ले जैसे आप यहाँ पर देखें तो यह देखने में आपको यहाँ पर wall लग रही है बट यहाँ पर हम इसको as a beam की तरह treat कर रहे हम देखना यह चाहते है कि क्या यह beam है की नहीं तो आईए हम जब calculation की बात करते हैं तो यहाँ आईए हम लोग इसको calculate करते हैं पहला calculation हमारा हमने यहाँ पर beam की जो width है उसको 200 mm लिया है और beam की जो depth है उसको 250 mm लिया है अब हमें इस formula पर इसे रखना है w upon d always greater than 0.3 देखने w हमारी कितनी है 200 mm है 200 mm and the depth is 250 mm जब हम इसको calculate करेंगे तो यह हमें कितना मिलेगा 0.8 तो you can clearly see 0.8 is greater than 0.3 यहाँ पर 0.7 रहे 0.5 रहे कितना भी रहे बट 0.3 से बढ़ा होना चाहिए अगर यह 0.3 से बढ़ा है तो इसका मतलब यह है कि यह beam है यह इसको हम beam की category में रखेंगे अगर यह से छोटा हो गया तो यह beam की category से बाहर हो जाएगा beam नहीं है यह तो यह चूंकि beam की category में आप लोग देख सकते हैं here this beam's parameter is approved by code यह जो है code का formula और code के formula के हिसाब से यह approved हो रहा so this is correct यह साही है अब देखें एक हम ऐसा structure ले ले लेते हैं एक ऐसा figure ले लेते हैं जो हमारे beam के parameters में नहीं fit होता तो देखें उसको कैसे करते हैं हम लोग यह देखें यह दूसरा figure ले लिया है यहां जो beam की width है 250 mm and यहां depth कितनी है 1000 mm है अब देखें इसको calculate करके देखते हैं कि यह हमारी beam है के beam नहीं है okay तो you can see here w upon d is always greater than 0.3 w is 250 mm here and the d is 1000 mm means 1 meter it should be greater than 0.3 इसको 0.3 से बड़ा होना चाहिए अगर इसे beam होना है तो तो देखें अगर 250 upon 1000 को हम calculate करते हैं तो हमारा answer आता 0.25 जो कि clearly दिख रहा है कि 0.3 से बड़ा नहीं है means यह beam नहीं है भले ही इसमें width है और इसमें भी depth है बट यह चूंकि यह इस parameters को follow नहीं कर रहा है इस पर यह perfect नहीं है parameter पर इसलिए beam नहीं है so the conclusion is here this beam's parameter is not approved by code so this is not correct तो आप लोग जब भी किसी भी तरह का beam decide करें beam का dimension decide करें उसके width के long उसके depth decide करें तो इस formula को ज़रूर धियान में रखिएगा और यह formula आपको कहां मिल जाएगा यह formula आपको simply इस code में मिल जाएगा 3920 2016 के edition बहुत अच्छी code है ductile detailing के लिए internet पर easily available है आप देख लिजेगा और यह जो दो clause है यह दो clause मैंने उसी code से निकाले हैं तो यह दो clause आपको simply उसमें मिल जाएगे ok thank you कर दो